What's up guys, UP में चार्जर में स्पार्क होने से 4 बच्चे जल गए और ये अभी हाल फिलहाल की न्यूज़ है। और ऐसी ही न्यूज़, कभी चार्जर फट गया, कभी पावर बैंक फट गया, तो कभी मोबाइल फट गया, ऐसी न्यूज़ आती रहती है। तो क्या ऐसे इंसिडेंट से बचा नहीं जा सकता? जरूर बचा जा सकता, बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। तो इस वीडियो में हम उन्हीं चीज़ों के बारे में बात करेंगे, तो आप वीडियो को एंड तक देखना, क्या पता आप वो गलती करने से बच जाओ। चलो मैं आपको पहले बेसिक से समझाता हूँ। फर्स्ट, ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनियां होती है ना, जो कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट बनाती है तो BIS certification लेती हैं। और ये BIS certification क्या होता है, पहले मैं आपको वो बताता हूँ। ये एक इंडियन गवर्नमेंट द्वारा क्रिएट की गई ऑर्गेनाइजेशन है जो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट की जांच करती है कि वो प्रोडक्ट आपके लिए सेफ है या नहीं, और सेफ होने पर R number provide कराती है। तो ये सर्टिफिकेशन हर एक कंपनी को लेनी ही पड़ती है, बिना उसके वो प्रोडक्ट लॉन्च नहीं कर सकती। तो हमेशा जब भी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट यूज करो तो ये R number हमेशा चेक करके कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट यूज करना चाहिए। जैसे ये हमारे पास एक एडेप्टर है, इसमें BIS certification है ही नहीं और ये चलते चलते खराब भी हो गया था। तो मैं इसको क्लियरली कह सकता हूँ ये डेंजरस है, ऐसे प्रोडक्ट से हमें बच के रहना चाहिए। एंड साथ ही हमारे पास एक और एडेप्टर है सैमसंग का, जिसमें BIS certification mention है। तो इस R number को चेक करने के लिए एक ऐप होती है BIS care, जिसको आप प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। और ऐप ओपन करते यहाँ सबसे नीचे आपको वेरीफाई R number मिल जाएगा, इस पर टैप कर देना है। फिर यहाँ पर अपने उस एडेप्टर का R number डालकर चेक करना है। जैसे यहाँ ऑपरेटिव आया है, इसका मतलब ये सेफ है। अगर ऑपरेटिव की जगह कुछ हो रहा है तो वो प्रोडक्ट यूज मत करना, क्योंकि वो आपके लिए सेफ नहीं है। तो कोई भी चार्जर या पावर बैंक यूज करने से पहले हमेशा उसके R number को चेक जरूर करें। और अब बात करते हैं मोबाइल की। तो हो सकता है आप अपना मोबाइल गलत तरीके से चार्ज कर रहे हो, तो मोबाइल चार्ज करते समय हमेशा 3 चीजों का ध्यान रखना। फर्स्ट, अपना मोबाइल हमेशा ओरिजिनल चार्जर से ही चार्ज करो, और अगर दूसरी कंपनी का चार्जर यूज कर रहे हो तो हमेशा उस BIS certification को चेक करो। सेकंड, मोबाइल चार्ज करते समय कभी भी यूज ना करें, क्योंकि मोबाइल चार्ज करते टाइम battery में हीट प्रोड्यूस होती है और उस पर से आप मोबाइल यूज करते हो तो हीट डबल हो जाती है, जिससे मोबाइल के फटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो हमेशा चार्जिंग के दौरान मोबाइल को यूज करना अवॉइड करें। थर्ड, ये गलती तो ज्यादातर लोग करते हैं, मोबाइल चार्ज करते समय फोन में कवर लगाकर उसको ऐसी जगह रख देते हैं जहां पे हीट प्रोड्यूस होती है, जैसे माइक्रोवेव फ्रिज, इनके ऊपर रख देते हैं। तो कभी भी मोबाइल चार्ज करते समय कवर ना लगाएं और उसको ऐसी जगह रखें जहां से हीट प्रोड्यूस नहीं हो रही है। जैसे आप टेबल पे रख सकते हो, तकिए पे रख सकते हो, तो ऐसी जगह रखें। That's it guys, इन्हीं 3 चीजों का ध्यान रखोगे तो आप और आपकी फैमिली सेफ रहेंगी। तो इस वीडियो को अपने सभी फैमिली मेंबर्स एंड दोस्तों के पास शेयर कर दो जो इन सब चीजों का ध्यान नहीं रखता। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए keep smiling and think creative.